कश्मीर के पुल्वामा कस्बे में हुए एक ग्रिनेड हमले में एक नागरिक की मृत्ति हो गी जबकि एक CRPF जवान गंभी रूप से घायल हो गया सूचना के नुसार आतंकियों ने कस्बे के मुरान चोग पर एक CRPF पेट्रोल पार्टी पर ग्रिनेड हमला किया जिससे नागरिक वजवान चोटिल हो गये दोनों घायलों को तुरंट अस्पिताल पहुँचाया गया जहां नागरिक को मृत गोशित कर दिया गया जबकि जवान को श्रिनगर के आर्मी होस्पिटल में रेफर कर दिया गया गटना के तुरंथ बाद इलाके की घेरबंदी करके तलाशी अभियान चलाया गया संदेग्द आतंकियों की तलाश जारी है पर अब तक किसी आतंकी संगठन ने घटना की जम्मेदारी नहीं ली है मारे गए नागरिक की पहचान मुहम्मद अयूब के रूप में हुई है